देखिए, दुनिया की कोई भी परेशानी आपके साहस से बड़ी नहीं हो सकती है। देखिए, आज है 27 मार्च का दिन और आज के वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, आज के जितने भी प्रश्न हैं ये सभी बहुत ही सिलेक्टिव हैं, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में रहिए। और आज के वीडियो की जो PDF है इसको आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और बेल आइकन प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि डी एंड पी सलाहकार के अनुसार भारत का जो पहला यूनिकॉर्न कंपनी है ये कौन था? तो देखिए, भारत का जो पहला यूनिकॉर्न बना था यह था आपका इंडियन प्रीमियर लीग, यानी कि भारतीय प्रीमियर लीग जिसको आप I P L कहते हैं। देखिए, डी एंड पी सलाहकार ने भारतीय प्रीमियर लीग का विश्लेषण किया और बताया कि क्रिकेट टूर्नामेंट यानी कि I P L Bharat का पहला यूनिकॉर्न था जिसका मूल्यांकन 2008 में कितना था। 2008 में लॉन्च किए जाने के समय ये जो है 1.1 बिलियन डॉलर था। तो बहुत बड़ी बात है, याद रखिएगा कि भारत का पहला यूनिकॉर्न कंपनी था इंडियन प्रीमियर लीग, ठीक है। और दूसरा कि बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किस स्थान पर बांग्लादेश के पहले पनडुब्बी बेस B N S Sheikh Hasina का उद्घाटन किया? तो देखिए, ये प्लेस आपका है बांग्लादेश का कॉक्स बाजार, जहां पर B N S Sheikh Hasina का जो है अभी हाल ही में उद्घाटन किया गया बांग्लादेशी प्रधानमंत्री के द्वारा। और याद रखिएगा कि B N S Sheikh Hasina Bangladesh का पहला पनडुब्बी बेस है। देखिए, इसको चीन की मदद से जो है बनाया गया है। तो और चीन की मदद से बने इस सबमरीन बेस को कॉक्स बाजार में पेकुआ में स्थापित किया गया है। और देखिए, बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री शेख हसीना है उन्होंने कॉक्स बाजार के पेकुआ में बांग्लादेश के पहले इस पनडुब्बी base B N S Sheikh Hasina का भी हाल ही में उद्घाटन किया था। याद रखिएगा, ये B N S Sheikh Hasina का जो निर्माण है इसको चीन की मदद से किया गया है बांग्लादेश के कॉक्स बाजार में, ठीक है। और कॉक्स बाजार में भी एक स्थान है पेकुआ। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी और बांग्लादेश के दिनाजपुर जिले के पर्वतीपुर के बीच कितने किलोमीटर लंबी भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया? देखिए, ये आज का जो तीसरा प्रश्न है ये सबसे इंपॉर्टेंट है और मान के चलिए सभी पेपरों में ये छप चुका है। यहाँ पे याद करने वाला पॉइंट क्या है? देखिए, भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन का कुल लंबाई 130 किलोमीटर होगा। और देखिए, आपको बता दें ये पहली ऐसी पाइपलाइन होगी जिसके माध्यम से भारत से जो है रिफाइंड डीजल बांग्लादेश को आपूर्ति किया जाएगा। यानी कि एक पाइप के माध्यम से जो जिसकी लंबाई कितनी है 130 किलोमीटर, तो 130 किलोमीटर लंबे पाइपलाइन के माध्यम से डीजल की आपूर्ति भारत करेगा बांग्लादेश को।
और आपको बता दें कि कुल रास्ते में छः किलोमीटर भारत की ओर होंगे, यानी कि 130 किलोमीटर में छः किलोमीटर हिस्सा भारत में होगा और बाकी 124 किलोमीटर बांग्लादेश की ओर होगा। और देखिए इस पाइपलाइन परियोजना का जो भारतीय हिस्सा है ये असम के नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड के द्वारा कार्यान्वित किया जाएगा और जो बांग्लादेशी हिस्सा होगा यानी कि जो 124 किलोमीटर का हिस्सा बांग्लादेश में होगा ये बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉरपोरेशन के द्वारा कार्यान्वित किया जाएगा और इस पाइपलाइन की क्षमता प्रतिवर्ष एक मिलियन मीट्रिक टन होगी। और ये रिफाइंड डीजल भारत के असम के नुमालीगढ़ से पार्वतीपुर डिपो को आपूर्ति करेगा। तो यहाँ पे जितने पॉइंट हैं सबको नोट कर लीजिएगा, एक एक पॉइंट प्रश्न के रूप में एग्जाम में पूछा जाएगा। चौथा कि भारत का लक्ष्य किस वर्ष तक global hub for green ship निर्माण करना है। तो देखिए भारत ने टारगेट बनाया कि 2030 तक जो है ये global hub for green ship निर्माण करेगा। देखिए भारत ने ग्रीन टग ट्रांजिशन प्रोग्राम की शुरुआत करके वैश्विक जहाज निर्माण उद्योग में एक लीडर बनने का लक्ष्य रखा है और 2030 तक हरा जहाज निर्माण के वैश्विक हब यानी कि global hub for green ship बनने का जो है लक्ष्य सेट किया है। और पांचवा की हाल ही में प्रदीप सरकार का सड़सठ साल की उम्र में निधन हो गया। ये कौन थे? तो देखिए ये एक फिल्म निर्देशक थे और इनकी फेमस फिल्में थी परिणीता जो कि 2005 में आई थी और इसमें विद्या बालन ने मुख्य भूमिका निभाई थी और इन्होंने लगा चुनरी में दाग, हेलीकॉप्टर एला और लफंगे परिंदे जैसी अन्य लोकप्रिय फिल्मों का निर्देशन भी किया था। तो प्रदीप सरकार एक फिल्म निर्देशक थे, सड़सठ साल की उम्र में इनका भी हाल ही में निधन हो गया। छठवां की हाल ही में खबरों में रहा सिनिया द्वीप जो है ये किस देश में स्थित है? तो देखिए जो आपका सिनिया द्वीप है ये संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है और इसको भी हाल ही में खोजा गया है। देखिए पुरातत्व पुरातत्वविदों ने संयुक्त अरब अमीरात के सिनिया द्वीप पर फारस की खाड़ी में सबसे पुराने मोती शहर की खोज की है और ये द्वीप दुबई से लगभग 50 किलोमीटर उत्तर पूर्व में स्थित एक अमीरात उम्म अल कुवैन में स्थित है। जैसे देखिए भारत में हड़प्पा संस्कृति खोजी गई थी तो उसी प्रकार ये आपका संयुक्त अरब अमीरात में जो सिनिया द्वीप है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है बहुत एक पुरानी सभ्यता खोजी गई है। आ, माना जा रहा है कि ये अरबियों का जो है जो पूर्वज थे अरबियों के, जैसे भारत के पूर्वज जो हड़प्पा संस्कृति वाले थे तो वो कैसे रहते रहते थे, क्या उनकी जीवन शैली थी, ऐसा अनुमान लगा कि जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में आप पढ़ते हैं। तो उसी प्रकार पुरातत्वविदों ने जो है संयुक्त अरब अमीरात के सिनिया द्वीप पर जो है फारस की खाड़ी में सबसे पुराने एक मोती के शहर की खोज की है, ठीक है। और सातवां कि कौन सा शहर G twenty research and innovation initiative gathering conference का मेजबान है?
तो देखिए G twenty research and innovation initiative gathering conference का जो आयोजन है ये असम के डिब्रूगढ़ में किया जाएगा। और देखिए असम के एक शहर डिब्रूगढ़ में दो दिवसीय इस G twenty research and innovation initiative gathering conference में सौ से अधिक प्रतिनिधियों ने अभी हाल ही में भाग लिया और इस सम्मेलन के दौरान एक अस्थायी और परिपत्र जैव अर्थव्यवस्था के निर्माण की दिशा में चर्चा की जाएगी। आठवां की एबल पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने वाले को दिया जाता है? तो देखिए एबल पुरस्कार गणित के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने वाले व्यक्ति को दिया जाता है। देखिए जो आपका एबल पुरस्कार है ये हर साल नॉर्वे के राजा के द्वारा दिया जाता है और ये एक या एक से अधिक उत्कृष्ट गणितज्ञों को मान्यता देने के लिए प्रदान किया जाता है, यानी कि ये एक व्यक्ति को या फिर एक से अधिक व्यक्ति को हर साल दिया जाता है। और देखिए इस बार गणित के लिए एबल पुरस्कार अर्जेंटीनी अमेरिकी व्यक्ति हैं लुइस कैफरेली। तो लुइस कैफरेली को 2023 का एबल पुरस्कार दिया गया है, याद रखेगा। और लुइस कैफरेली को ये पुरस्कार गणित में नॉन लीनियर पार्शियल इक्वेशंस और फ्री बाउंड्री प्रॉब्लम्स को लेकर दिए गए योगदान के लिए दिया गया है। देखिए जो एबल पुरस्कार है इसकी शुरुआत जाने माने गणितज्ञ नील्स हेर्नी के सम्मान में हुई थी और नॉर्वे की सरकार ने 2001 में इस पुरस्कार की शुरुआत की थी और 2003 में पहला एबल पुरस्कार जी एन पियरे को दिया गया था। और देखिए पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति यानी कि एबल पुरस्कार पाने वाला जो विजेता होता है इसको एक मेडल दिया जाता है और साथ में चार करोड़ बहत्तर लाख रुपए की नगद धनराशि दी जाती है। नौवां प्रश्न है कि किस देश ने 2022 country reports on human rights project launch किया? तो देखिए जो आपका अमेरिका देश है, अमेरिका ने 2022 country reports on human rights project launch किया है। और देखिए यूएस स्टेट डिपार्टमेंट द्वारा हाल ही में 2022 country reports on human right practice प्रकाशित की गई थी। और देखिए इस रिपोर्ट के अनुसार भारत धार्मिक अल्पसंख्यकों को निशाना बनाना, लिंग आधारित हिंसा, पत्रकारों का उत्पीड़न और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध जैसे मानवाधिकार मुद्दों का सामना कर रहा है। और दसवां प्रश्न है कि हाल ही में आईएमएफ के कार्यकारी बोर्ड ने किस देश के लिए तीन बिलियन डॉलर के बेल आउट कार्यक्रम को मंजूरी दी है? तो देखिए अभी हाल ही में आईएमएफ के कार्यकारी बोर्ड ने जो है श्रीलंका के लिए तीन बिलियन डॉलर के बेल आउट कार्यक्रम को मंजूरी दी। और देखिए श्रीलंका के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के तीन बिलियन डॉलर के बेल आउट कार्यक्रम को वित्तीय एजेंसी के कार्यकारी बोर्ड के द्वारा अनुमोदित किया गया था, जिसमें द्वीप राष्ट्र को यानी कि श्रीलंका को अपने आर्थिक संकट से उबरने में मदद मिलने की उम्मीद है। देखिए श्रीलंका में बहुत बड़ी क्राइसिस चल रही थी पैसे की, तो ये बहुत बड़ी आर्थिक मदद होगी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, ठीक है। तो याद रखिएगा कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के कार्यकारी बोर्ड ने श्रीलंका के लिए जो है तीन मिलियन डॉलर के बेल आउट कार्यक्रम को मंजूरी मार्च में दी है। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। तो पहला प्रश्न का जवाब दीजिए कि हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना लॉन्च की गई, बताइए।
और आपको बताना है कि संयुक्त राष्ट्र विश्व जल विकास रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत किस वर्ष तक पानी की कमी से सबसे गंभीर रूप से प्रभावित देश होगा। और आपको बताना है कि गुलामी के शिकार लोगों की याद का अंतर्राष्ट्रीय दिवस हम कब मनाते हैं। और अभी हाल ही में किसे इन्वेस्ट इंडिया का मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया गया, बताइए। और अभी हाल ही में किसे टोक्यो ओलंपिक सहित कई अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच में एशिया हॉकी, एशियाई हॉकी महासंघ ने 25 मार्च 2023 से 25 मार्च 2025 तक के लिए एशिया महादेश का एथलेटिक्स एम्बेसडर बनाया है, बताइए। अगर नहीं पता तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए कल का वीडियो देख डालिए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के क्षेत्रों की। देखिए, उत्तराखंड की सरकार ने उत्तराखंड के हल्द्वानी में स्पोर्ट यूनिवर्सिटी स्थापित करने की घोषणा की है। और 24 मार्च को हम विश्व टीबी दिवस मनाते हैं। और देखिए, जो आपका मिस्र है, इसने ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का मेंबरशिप लिया है, यानी ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का जो है एक नया मेंबर बना है मिस्र। और देखिए, एशियाई हॉकी महासंघ ने जो है भारत की हॉकी भारत के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया है। क्यों किया है, इसका उत्तर जानने के लिए आप परसों का वीडियो देख सकते हैं। और देखिए, हाल ही में online text editing platform Grammarly ने जो है राहुल राय चौधरी को अपना नया सीईओ अपॉइंट किया, यानी कि अगला सीईओ अपॉइंट किया है। तो इसी प्रश्न के साथ आज का ये वीडियो समाप्त हो गया। और आप लोग जो है सहयोग करते रहिए। ये मेरा यूपीआई नंबर है ताकि ये चैनल बना रहे, ठीक है। धन्यवाद।